हिंदी सिनिमा लगातार फ्लॉप के शौक से बाहर आने के कुशिश कर रहा है। बॉलिविड की फिल्में लॉक्स ओफिस पर खास कमाल नहीं कर पा रही। लेकिन फिर भी महंगी से महंगी फिल्में बन रही है। अब यह कॉन्फिडेंस है यह ओवर कॉन्फिडेंस यह आ कहां से रहा है। यह तो पता नहीं लेकिन आपको बताते हैं कि ब्रहम मास्त्र अभी हाली में सबसे ज्यादा बजट वाली हिंदी फिल्मों में से एक रही है। चार सो करोर से ज्यादा की फिल्म बनी है यह। इससे पहले साउथ की फिल्म में बड़े बजट की बना करती थी। लेकिन अब बॉलिवुट भी बजट के मामले में सब को पीची करने वाला है। आपको बताते हैं कैसी फिल्म आने वाली है जो आपको हैरान कर देगी। इसमें अक्षे कुमार से लेकर अचे देवगन, रनबीर कपूर, अनिल कपूर, रनबीर सिंग, नाना पार्टिकर जैसे सितारे नज़र आ सकते हैं। बॉलिवूट को या साउथ की फिल्म में इनका बजट धीरे-धीरे ज्यादा हो रहा है और फिल्म से ज्यादा अकसर फिल्म में लगा पैसा चर्चा में रहता है। पोनी अन सिल्वन की बात करें मनी रतनम की तो 500 करोर से ज्यादा का बजट रहा। खेर इन सब फिल्मों को बजट के मामले में अब बॉलिवुट की महा भारत पर बनने वाली फिल्म ने पीछे छोड़ दिया है जी हाँ, मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म का बजट 700 करोर होने वाला है ये भारत की पहली फिल्म होगी जिसका बजट 700 करोर तक होगा इसकी प्रोडूसर फिरोज नाडिया वाला है जो पहले हेरा फेरी और वेलकम जैसी फिल्मे बना चुके हैं बड़े सितारों के साथ इसमें कई ऐसे एफेक्ट्स और सेट्स होंगे जो पहले कभी नहीं देके गए कई मायनों में ये भारत में फिल्म निर्मान के ख्षेतर में एक रिकॉर्ड कायम करने वाली है हाला कि महाभारत पर पहले कई सीरियल्स या फिल्में बन चुकी है लेकिन ये कई मायनों में खास होने वाली है इस फिल्म का बजट सुनने के बाद हर कोई हैरान रहे किया है अब जब लगातार फ्लॉप की लिस्ट इतनी लबी हो रही है तो इतना पैसा फिल्म में लगने पर हैरान होना तो बनता ही है कोई हीरो भी इस वक्त इतना कमाल नहीं दिखा पा रहा कि उसकी नाम से फिल्म हिट हो जाए ऐसे में अभी देखना होगा कि फिल्म बॉक्स आफिस पर क्या कमाल कर पाएगी इस समय पूरी दुनिया में लोग कन्फ्यूजड हैं वो समझ नहीं पा रहे हैं क्या सही है क्या गलत है क्या सच है क्या जूट है और ये सपश्टता हम आपको अपने इस नए शो में देंगे सब कुछ ब्लैक और वाइट में बताएं इस शो में मेरे बालों के अलावा कुछ ग्रे नहीं होगा हर खबर ब्लैक और वाइट की तरह बिलकुल सपश्ट होगा